हे मेरे भाई, सद्गुरु से सच्ची लगन, प्रीति लगना या लगाना और इसे सदैव निभाना अत्यंत कठिन है। सद्गुरु से लगन लगे बिना कल्याण कार्य सिद्ध नहीं होता और जीव महाविनाश में चला जाता है। वह 84 लाख योनियों के जन्म मरण के चक्कर में पड़ा रहता है। सच्ची लगन है क्या? मृग का उदाहरण देखिए, जो नाद शब्द का बड़ा अशिक होता है। जब वधिक शिकारी द्वारा मृग को पकड़ने के लिए विशेष प्रकार का बाजा बजाया जाता है तो वह उसे सुनने भागा चला जाता है। उस शब्द को सुन वह अपने तन मन की सुध भी भूल जाता है और शब्द से गहन लगन लगाए हुए शिकारी के हाथों अपने प्राण दे देता है। इसमें वह तनिक भी भय नहीं खाता। पति को समर्पित सती स्त्री की लगन समझें। पति का देहांत हो जाने पर सती अनन्य प्रेम में धन संपत्ति एवं घर परिवार आदि सब त्याग कर उसके पति के साथ जल मरने के लिए निकल पड़ती है और उसमें अपना कल्याण मानकर सत करना अर्थात सती होना चाहती है। चिता की प्रचंड आग देखकर वह जरा भी नहीं डरती, प्रत्युत खुश होकर उस आग में कूद पड़ती है। इस प्रकार वह पति प्रेम में अपने प्राण न्यौछावर कर देती है। प्यासे पपीहा की भी लगन अद्भुत है। वह स्वाति जल की बूंद पाने के लिए पिया पिया की रट लगाता रहता है। स्वाति बूंद के जल से उसे इतना गहरा प्रेम होता है कि चाहे उसके प्यासे प्राण निकल जाएं, परंतु वह स्वाति बूंद के अतिरिक्त कोई दूसरा जल कभी नहीं पीता। वह अपनी लगन एवं निश्चय का पक्का होता है। युद्ध क्षेत्र में एक सिपाही की लगन देखें। युद्ध के लिए जब दो दल रण क्षेत्र में आमने सामने आ डटते हैं, सभी शूरवीर सिपाही आगे बढ़कर वीरता से लड़ते हैं, चाहे उसके शरीर टुकड़े टुकड़े होकर धरती पर गिर पड़े, परंतु युद्ध क्षेत्र को छोड़कर वह कभी नहीं भागते। जीवित रहने तक वह अपने कर्तव्य के प्रति सच्ची लगन लगाए रहते हैं। इस प्रकार स्वयं को न्योछावर कर देते हैं। हमें भी अपने निश्चय के लिए जैसी लगन मृग की शब्द से, सती स्त्री की अपने पति से, पपीहा की स्वाति बूंद से और शूरवीर सिपाही की अपने कर्तव्य से लगी होती है, वैसी ही लगन पूर्णतया समर्पित होकर हमें भी अपने सद्गुरु से ऐसे ही प्रीति लगानी चाहिए। हे भाई, इस नाशवान शरीर की आशा एवं ममता छोड़ दो और निर्भय होकर भक्ति साधना करते हुए सद्गुरु के गुण गाओ। सद्गुरु कबीर साहिब कहते हैं कि जो सच्ची लगन लगाता है उसे सहज ही निज परमात्मा मिल जाते हैं। जीव का प्रमुख उद्देश्य अपना कल्याण करना है। सब ज्ञान शिक्षा आदि जानने पाने के बावजूद यदि हम अपने कल्याण के लिए सद्गुरु से सच्ची लगन नहीं लगी तो हमारा उद्देश्य कभी पूरा नहीं होता।
और हम आवागमन में फंसा रहते हैं। अतएव लगन लगाना परमावश्यक है। इसी के साथ भक्ति साधना के क्षेत्र में शरीर के मोह एवं सभी सांसारिक कामनाओं से छूटना आसान और निष्काम हो जाता है। सहज भाव से सद्गुरु व परमात्मा से मिलने का उद्देश्य भी सफल हो जाता है। ऊपर शब्द में बताएं दृष्टांत में लक्ष्य के प्रति सच्ची लगन एवं पूर्ण समर्पण के भाव दर्शाते हैं, जो हम सब के लिए महान प्रेरणादायक हैं। लेकिन किसी भी स्त्री का अपने पति के मृत शरीर के साथ जल मरना कल्याणकारी नहीं, प्रत्युत भारी अपराध है। यहाँ सती का दृष्टांत केवल उसके सुदृढ़ पति प्रेम को दर्शाकर उससे जीवन कल्याण के लिए सद्गुरु से प्रेम लगन लगाने की बात समझाई गई है। radha soami ji.